लोकसभा चुनाव 2024 के मद्देनजर विपक्षी गठबंधन इंडिया की चौथी बैठक कल यानी 19 दिसंबर को दिल्ली में खत्म हुई। अटकलें लगाई जा रही थी कि विपक्ष के प्रधानमंत्री चेहरे पर निर्णय लिया जा सकता है और बैठक में पश्चिम बंगाल और दिल्ली के सीएम की ओर से अलायंस के पीएम कैंडिडेट को लेकर mallikarjun kharge का नाम भी प्रस्तावित कर दिया गया, जिस पर कांग्रेस अध्यक्ष ये कहते हुए इनकार करते नजर आए कि पहले हमारे लिए चुनाव जीतना जरूरी है। बीजेपी ने इस घटनाक्रम पर तंज कसते हुए कहा है कि वो चुनकर ही नहीं आएंगे। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और TMC प्रमुख ममता बनर्जी और दिल्ली के उनके समकक्ष arvindkejriwal ने कल कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun kharge का नाम इंडिया गठबंधन की तरफ से प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के लिए प्रस्तावित किया। उन्होंने ये कहते हुए खड़गे के नाम का प्रस्ताव रखा कि वो देश के पहले दलित प्रधानमंत्री हो सकते हैं, लेकिन इस पर कोई निर्णय नहीं लिया जा सका। वहीं आ, कई दक्षिण के नेता वाइको समेत कई नेताओं ने विपक्षी गठबंधन की बैठक के बाद इसकी पुष्टि की और कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष ने नेताओं से कहा कि वो पहले जीतना और गठबंधन की ताकत बढ़ाना अहम है, जबकि बाकी सब कुछ बाद में तय किया जा सकता है। वहीं पीएम चेहरे के लिए नाम प्रस्तावित किए जाने पर mallikarjun kharge ने कहा कि पहले हम सभी लोगों को जीत कर आना है, जीत के लिए क्या करना है इसके बारे में सोचें, कौन प्राइम मिनिस्टर बना ये बात की बात है। वहीं सांसद अगर नहीं है तो प्राइम मिनिस्टर की बात करके क्या फ़ायदा है, तो इसलिए पहले अपनी संख्या बढ़ाने के लिए एक होकर सभी लोग लड़कर मेजॉरिटी लाने की कोशिश करेंगे। और बीजेपी मोदी जी को 2-3 इलेक्शन होने के बाद इतना घमंड हो गया है कि देश में मेरे सिवाय कोई नहीं बचेगा या दुनिया में भी मैं एक ही लीडर हूँ। प्रचार करते हैं तो हम पहले जीतने की कोशिश करेंगे और एक होकर जीतेंगे। इंडिया गठबंधन की बैठक के बाद आरजेडी सांसद मनोज झा ने भी कहा कि चर्चाएं साफ तौर पर हुई हैं, सीट बंटवारे, जनसंपर्क कार्यक्रम ये सब 20 दिनों के भीतर शुरू हो जाएंगे। सभी निर्णय 3 हफ्ते के अंदर हम ले लेंगे। सूत्र अब ये भी बता रहे हैं कि इंडिया गठबंधन में शामिल पार्टियों ने जनवरी के दूसरे हफ्ते तक सीट बंटवारे को अंतिम रूप देने का फैसला कर लिया है। वहीं बिहार के उप मुख्यमंत्री और आरजेडी नेता तेजस्वी यादव ने इस बात पर जोर दिया कि बड़ी पार्टी होने के नाते कांग्रेस को सीट बंटवारे में अन्य क्षेत्रीय साझेदारों को शामिल करना चाहिए। इस बैठक में मौजूद TMC नेताओं ने सभी सीटों के बंटवारे की बातचीत को पूरा करने के लिए 31 दिसंबर की एक डेडलाइन रखी है। सीट बंटवारे के मुद्दे पर तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने कहा कि हर राज्य में जो बड़ी पार्टी हो वही नेतृत्व करे। वहीं समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने कहा कि सभी पार्टियां बहुत जल्द टिकट बांटकर मैदान में उतरने के लिए तैयार हैं। सीटों का बंटवारा बहुत जल्द होगा।
सूत्र ये भी बता रहे हैं कि ममता बनर्जी ने यह भी प्रस्ताव रखा कि खड़गे को 2024 के लोकसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन के घटक दलों के बीच सीट बंटवारे की निगरानी के लिए एक समिति का संयोजक भी बनाया जाए। हालांकि इस प्रस्ताव पर भी बैठक में कोई फैसला नहीं लिया जा सका।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।